Salman Khan की फिल्म किसी का भाई किसी की जान 21 अप्रैल को रिलीज के लिए पूरी तरह से तैयार है। फिल्म में एक लंबी चौड़ी स्टार कास्ट है और सभी इसे प्रमोट करने में जी जान से जुटे हुए हैं। हाल ही में palak tiwari ने एक इंटरव्यू में सलमान खान को लेकर कुछ ऐसा कह दिया था जिसके बाद अब उन्हें माफी मांगनी पड़ रही है। दरअसल palak tiwari ने कहा कि सलमान खान ने सेट पर लड़कियों के लिए एक रूल बनाया था कि कोई भी छोटे कपड़े पहनकर नहीं आएगा। सेट पर मौजूद सभी गर्ल्स के लिए ड्रेस कोड था कि उन्हें अच्छी लड़कियों की तरह ही कपड़े पहनने हैं। अब palak tiwari इसी पर सफाई दे रही हैं कि लोगों ने उनके बयान को गलत तरीके से लिया है। अपने लेटेस्ट बयान में पलक ने कहा, ये वास्तव में गलत समझा गया। मैं बस इतना कहना चाहती थी कि मैंने अपने लिए कुछ रूल्स बनाए हैं कि जब किसी सीनियर के सामने जाओ तो कैसे कपड़े होने चाहिए। मैं तो सलमान सर को देखकर ही बड़ी हुई हूँ, तो उनके सामने मैं कुछ भी पहनकर कैसे जा सकती हूँ। आपको याद दिला दें कि अपने इससे पहले वाले इंटरव्यू में पलक ने कहा था कि जब वो सलमान की फिल्म अंतिम के डायरेक्शन में असिस्ट कर रही थी तो उन्हें नहीं लगा था कि बहुत से लोग ये जानते हैं सलमान सर का एक नियम था कि कोई भी लड़की उनके सेट पर डीप नेकलाइन पहनकर ना जाए, सभी गर्ल्स अच्छी लड़कियों की तरह अच्छे कपड़े पहनकर ही आए। पलक ने इसके आगे बताया था कि एक बार मेरी माँ ने मुझे जॉगर्स और टी शर्ट में पूरी तरह से कवर होकर काम पर जाते देखा था। ऐसा पहली बार हुआ था। वो शौक रह गई थी और मुझसे पूछा कि तुम कहाँ जा रही हो। इसके बाद पलक ने बताया कि उन्होंने कहा कि मैं सलमान सर के सेट पे जा रही हूँ, वहां पर यही रूल है। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के क्यूट कपल और फैंस के फेवरेट ranbir kapoor और आलिया भट्ट ने 14 अप्रैल को पहली वेडिंग एनिवर्सरी सेलिब्रेट की। आलिया ने दिन की शुरुआत रणबीर के साथ अपनी कुछ अनदेखी तस्वीरों को शेयर करते हुए किया। वहीं अपने दिन को और यादगार बनाने के लिए इस कपल ने एक दूसरे के साथ कुछ क्वालिटी टाइम भी स्पेंड किया। शाम को इस कपल को बाहर देखा गया। इस दौरान पेपराजी ने उन्हें क्लिक करने की कोशिश की, जिनके सामने ही आलिया ने कुछ ऐसा किया जिसकी अब बहुत चर्चा हो रही है। आपको बता दें कि आलिया भट्ट और ranbir kapoor ने 14 अप्रैल को पिछले साल लव मैरिज की थी, जिसके कुछ महीनों बाद ही एक्ट्रेस ने अपनी बेटी राहा को जन्म दिया था। जिंदगी के इतने अहम पलों के बाद शुक्रवार की शाम दोनों को साथ देखा गया, जहां उन्हें देखते ही फैंस ने उन्हें घेर लिया। सोशल मीडिया पर इस कपल का वीडियो भी शेयर किया गया है, जिसमें देखा जा सकता है कि रणबीर के करीब आते ही आलिया हंसने लगती हैं। वो पेपराजी के सामने ही उन्हें साइड हग कर गाल पर किस कर देती हैं। इतना करते ही खुद आलिया और रणबीर भी शर्माने लगते हैं। सोशल मीडिया पर सामने आए इस वीडियो को देख फैंस उनकी क्यूटनेस की काफी तारीफ कर रहे हैं। हालांकि कुछ यूजर्स ने इसे दिखावा भी बताया है।
हो गया हो गया हो गया भाई, ऐसे ही फोटो दे दो ना।
भाई फोटो दे दो ना, रुको ना, एक फोटो दे दो ना, रुको ना।
रुक जा, ऐसे ही दे दो ना।
अभी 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 एक दे दो, एक दे दो, एक candidate दे दो, candidate दे दो।
Thank you भाई, thank you, thank you, thank you भाई, भाई रुको ना।
नहीं ये थोड़ा अच्छा मिल रहा है, रुको ना भाई, रुको ना।
भाई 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 हटियो भाई।
हमने अक्सर देखा है कि बिग बॉस हाउस में जोड़ियां बन जाती हैं और फिर बाहर आकर टूट भी जाती हैं, लेकिन करण कुंद्रा और तेजस्वी प्रकाश ऐसे बिल्कुल भी नहीं हैं। एक्टर करण कुंद्रा और तेजस्वी प्रकाश बिग बॉस 15 के दौरान एक दूसरे के करीब आए थे, फिर दोनों में प्यार हो गया। तब से करण और तेजस्वी साथ में हैं। हाल ही में कपल ने दोस्त जेसिका की बर्थडे पार्टी अटेंड की थी। पार्टी से उनके रोमांटिक डांस का वीडियो आप सोशल मीडिया पर बड़ी ही तेजी से वायरल हो रहा है और फैंस के बीच तो इस वीडियो ने धूम मचा दी है। वीडियो में करण ऑल ब्लैक लुक में नजर आ रहे हैं। वहीं अगर बात करें तेजस्वी की तो तेजस्वी ने ब्लैक ऑफ शोल्डर टॉप और बॉटम्स कैरी किए हुए थे। इस लुक में एक्ट्रेस बेहद हॉट लग रही थी। कपल आशिकी 2 और इश्क वाला लव पर दिल खोल कर नाचते नजर आया। डांस करते करते दोनों बहुत रोमांटिक भी हो गए थे और एक दूसरे को किस भी कर बैठे। फैंस इस वीडियो पर जमकर लाइक्स कर रहे हैं और भर भर कर कमेंट्स भी कर रहे हैं। आपको बता दें कि ये पहली बार नहीं है जब करण और तेजस्वी को रोमांस करते हुए देखा गया है। पहले भी इस कपल का कई बार रोमांटिक अंदाज सामने आया है। अब फैंस दोनों की शादी के बंधन में बंधने का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन बिजी स्केड्यूल होने के चलते ये अभी हो नहीं पा रहा है। वेल, आप भी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपको करण और तेजस्वी का ये हॉट रोमांटिक वीडियो कैसा लगा। क्रिश फिल्म के अगले पार्ट का इंतजार करने वाले फैंस का वेट अब खत्म हो गया है, क्योंकि हाल ही में ऋतिक रोशन के पिता राकेश रोशन ने फिल्म को लेकर एक बड़ी अपडेट शेयर की है। जाहिर है bollywood एक्टर ऋतिक रोशन ने अपने करियर में बहुत सारी फिल्मों में काम किया है, लेकिन उनकी हिट फिल्मों की लिस्ट में क्रिश सबसे ऊपर आती है। क्रिश एक्टर के साथ साथ फैंस की भी पसंदीदा फिल्म है। इस फ्रेंचाइजी की अभी तक की सभी फिल्में ऑडियंस को काफी पसंद आई हैं, जिसके बाद उनके फैंस फिल्म के अगले पार्ट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। आपको बता दें कि क्रिश 3 साल 2013 में रिलीज की गई थी, जिसके बाद फिल्म के चौथे पार्ट को लेकर कई खबरें सामने आई। अब हाल ही में फिल्म के डायरेक्टर राकेश रोशन ने फिल्म को लेकर ताज़ा अपडेट दिया है। अब डायरेक्टर ने एक न्यूज़ पोर्टल को दिए गए इंटरव्यू में बताया कि क्रिश 4 को बनाने में वो बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करना चाहते हैं। फिल्म की शूटिंग साल 2024 के बाद शुरू होगी। फिल्म की स्क्रिप्ट को लेकर टीम काम कर रही है। इसके बाद प्री प्रोडक्शन पर काम शुरू किया जाएगा। क्रिश 4 को लेकर डायरेक्टर किसी भी तरह की जल्दबाजी नहीं दिखाना चाहते। उन्होंने आगे कहा कि फिल्म का सब्जेक्ट और कहानी की वजह से फिल्म को बनाने में समय लग रहा है, क्योंकि क्रिश 4 एक बहुत ही बड़े बजट की फिल्म होने वाली है। वहीं एक्टर के वर्क फ्रंट की बात करें तो एक्टर वॉर 2 को लेकर भी चर्चा में बने हुए हैं और इस फिल्म का निर्देशन अयान मुखर्जी कर रहे हैं।